मद्र प्रदेश का भविश आज तैह हो जाएगा, कुछ देर में वोटिंग की प्रक्रिया भी शुरू होने वाली है, चंद मिन्टों के बाद और हमारे साथ वियाईपी उमीदवार यहां के तीसरे बार अपनी किस्मत आजमा रहे हैं कमलनाथ सरकार में पूरू मंत्री दिगविजे सिंग के बेटे जैवर्दन सिंग साब जो कि सुवे सुवे रागोगर्द में अपने किले में रागोजी के मंदिर में दर्शन करने के लिए आए हैं उनके साथ उनकी पतनी उनके बेटे उनसे मैं बात करता हूँ सर अभी मैं देखा आप दर्शन कर रहे थे रागोजी के भगवान राम का बाल रूप जी उम्मीद है कि इस बार आशिरवाद मिलेगा हो तो सदैव रागोजी का आशिरवाद उनकी असीम क्रिपा सिर्व मेरे पे नहीं बलकि जो संपून रागोगड है हर एक नागरिक पर रागोजी की विशेश और असीम क्रिपा है लगभग यहाँ पर रागोजी का बंदर साड़े तीन सो साल पहले स्तापित हुआ था और सभी की आस्ता यहां से जुड़ी हुई है हमारे कुल देवता भी है और सुभाविक है कि अरागोजी की पूजा करने से अराधना करने से हमको एक अद्भुत एक नई उर्जा शक्ती मिलती है अभी आप यहां दर्शन करने है रागोजी का मैं आपको रेफर कर दे तो अभी अभी मैंने देखा केलाश वेजवर्गी यह कह रहे है आप लोग के पाटियों कॉंग्रिस को हिंदू विरूदी कह रहे थे आखिर केलाश वेजवर्गी जी कौन है जो तैक करते हैं कि हिंदू विरूदी कौन है कौन नहीं है सिरफ क्योंकि भाजपा की हमेशा यह सोच रही है कि वो तैक करें कौन हिंदू है कौन नहीं है लेकिन हमने हमेशा माना है कि जो हमारे हिंदु धर्म का इतियास है सद्यों पुराना है जबकि भाजपदर स्वेम ही 40 साल पुरानी पार्टी है तो आखिर और हमारा परिवार तो यहाँ पे सा सा εν सा साल से है तब से हां पर हमने डं का पालन किया है उससे पहले भी हम तो गूगेर और गसाघर आगरों से आये जो और और भी पुराना है तो ऐसे में मेरी बात नहीं है पूरे हमारे हिंदु जो अपने को निभाते भी हैं, धर्म को मानते भी हैं, वो ए नीजी विशह है. लेकिन हर बार भाजपा को यह उनमें जो गमन और एंकार हो गया भाजपा के लोगों में, कि वो यह तैक करें, कौन हिंदू है, कौन नहीं है. उनके बास कौन सी गादी आ गई? कि वह यह तैक तो आज जन्ता भी वैसे समधार हो गई है तो आपको क्या लगता है कितनी सीटें इस बार जन्ता देने वाली हैं हमें तो पुरा विश्वास है कि इस बार कॉंग्रिस की जो सीटें हैं लगबग 140 पार होंगी अपको क्या लगता है आप से जरूर पूछना चाहूंगा आपक करते हैं हमेशा और सौप्यतिश सरकार आएगी आपको क्या लगता कौन से मुद्ध्य हो सकते हैं जो महिलाओं को इस बार अफेक्ट कर रहे होंगी मतलब सब कुछ जैसे जो हम सुनने में आता है कि कॉंग्रिस सरकार जो कहती है वो करती है जैसे मेरे फादर-in-law भी वो भ बहुत ही वो पुष्टैनी रिती रिवाज है तो वही जैसे यह भी मैं इनको देखती हूं कि जो भी आए मिले सबसे मुलाकात होती है कि जो भी जिसको जो बोलना है और सब की बात सुनी जाती है और प्रयास तो होता है तो आपको लगता है सरकार बनेगी इस बार जी जी एक बार आप आपका मैं ये रागो मंदिर दिखा देता हूं दिखा दीजी एक बार निखिल जी कि ये काफी साल पुराना मंदिर है और ठीक रागो जी के सामने यहां हनुमान जी उनके भक्तियां पर सामने इनका भी दर्शन किया मैं आप से पूछा ता सर कौन-कौन से प्रभावी आज मद्रिप्रदेश में भाजपा के राज में हर वर परिशान है पीडित है किसान को अपनी फ़सल का सही दाम नहीं मिल रहा है लगातार महंगाई दोगों नहीं हो रही है लेकिन किसान की आये वहीं आदी हो रही है उसी प्रकार से अगर हम युवाओं की बात करें तो मेरे हिसाब से इस चुनाओं में जो बड़ा परिवत्न आ रहा है और जो सीट हम देख रहे हैं कि इस बाद जो सर्वेज में भी जो दिखाये गया है जिसमें कॉंगर से आगे चल रही है सबसे बड़ा फैक्टर युव गोटाला दिया और जब ये वापिस आये अभी 2020 में जब इस सरका वापिस बनी युवाओं को लगा कि जो उन्हें पहले पाप किये थे वाजपाने वापिस नहीं करेंगे लेकिन पुनह इस बार हमने देखा पटवारी भर्ती परिशा की में जो गोटाला हुआ है उसमें लाखों युवा जिनको उमीद थी कि जो शिक्षित युवा है जिसने सही पेपर दिया है उसी का चैन पटवारी में होगा पटवारी भर्ती में होगा लेकिन हुआ कि जिन लोगों ने पंदा पंदा लाग रुपे की रिश्वत दी उनका नाम टॉप 10 में आ गया था और परिणाम यह हुआ है कि आज दिन तक एक भी रिक्ति का चैन नहीं हो पाया है पूरी प्रिक्षा होल्ड पर है इस पगार के अनेको ऐसे स्कैंडल हुए है भाजपा के राज में जिसे कि युवा का मनुबल तूटा है अब यह करम बात करें शिक्षा के बारे में भी तो न युवस्ती ने नर्सिंग में अडमिशन लिया सा 2020 में इस उमीद के साथ के वो तुसरत इसमें ग्याजूट कर लेंगे तो आज भी वह वहीं फसे पड़े हैं क्योंकि इन लोगों ने फेक कॉलेजिस खोल दिये हैं अनेको जगह जहां पे जो माब्दन होने चाहिए नर्स तन लाएगा और कमनाज जी को कॉंग्रिस को एक बार पांच साल का मौका देगा अब को लता है पूर्ण बहुमत आएगा जिस्चत तोर पे इस बार एक हवा है एक अलगी एक लहर है जिससे की पूरे प्रदेश के हर संभाग में मुझे जो दिख रहा है हमको हर संभाग से बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए शुब कामना है आपको मेरे ख्याले अब आप लोग वोट भी डालने जाना चाहेंगे जी ठीके बहुत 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 शुक्रिया जैवादन सेंग साब और उनका कहना है कि पूर्ण बहुमत के सरकार आएगी तमाम मुद